जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? मैं प्रीति सिंह एक बार फिर स्वागत करती हूँ आप सभी का हम सब के चैनल ईपीएस पर। दोस्तों, कल था नया साल, सन 2023 शुरू हो गई है। आई होप आप सभी का नया साल बहुत अच्छा रहा होगा और बहुत से स्टूडेंट ने प्रण लिया होगा। अंग्रेजी में क्या? रेजुलेशन। तो दोस्तों, आपने जो भी प्रण लिया है उसका लेने का अर्थ तभी बनता है जब आप उस पर अड़िग रहें। दोस्तों, प्रण तो हर कोई ले लेता है कि हम सन 2023 में ये करेंगे, वो करेंगे, ऐसे करेंगे, इन बैड हैबिट को छोड़ेंगे, इन गुड हैबिट को अपनाएँगे। लेकिन दोस्तों, बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो अपने प्रण पर, रेजुलेशन पर अड़िग रह पाते हैं लंबे समय तक। तो दोस्तों, आपको ऐसा ही बनना है। आपने जो भी प्रण लिया है कि भाई सन 2023 में हमें सिलेक्शन लेना है, हमें सक्सेस होना है, जिस भी फील्ड में आप सक्सेस होना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको उस पर अड़िग रहना है। उस, उसके लिए आपको दोस्तों क्या करना होगा, निरंतर अभ्यास करना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करनी होगी। और जैसे कि मैं हमेशा आपको बोलती हूँ, हंड्रेड परसेंट फोकस अपनी पढ़ाई पर कर, रखना होगा, तभी आप दोस्तों जो भी आपने प्रण लिया है उसको फुलफिल कर पाएंगे। और उस प्रण का दोस्तों अर्थ, अर्थ भी तभी बनता है जब आप उस पर अड़िग रहें और उसको अचीव कर लें। तो दोस्तों, जिसने भी जो प्रण लिया है, मुझे आप सभी से यही उम्मीद है कि आप उस पर अड़िग रहेंगे और दिन रात मेहनत करके उसे अचीव जरूर करेंगे। तो दोस्तों, आज अपनी कंटिन्यू करते हैं 41 नंबर की करंट अफेयर की क्लास। इससे पहले दोस्तों मैं ऑलरेडी 14 लेक्चर डाल चुकी हूँ और वो आप सभी ने देख भी लिए होंगे। पिछली कक्षा में दोस्तों करंट अफेयर की मैंने मैराथन टाइप कराया था, एक आधे घंटे की क्लास ली थी और एक ली थी एक घंटे की। दोस्तों टारगेट तो ये था कि महामैराथन लूँ, मतलब इसका मतलब ये था कि एक ही कक्षा में वो सारी चीज़ें जो मैंने बोर्ड पे लिखी थी आपको समझाऊँ, लेकिन लेकिन टेक्निकल एरर की वजह से वो क्लास पूरी एकदम से कंटिन्यू कंटिन्यू नहीं हो पाई और मुझे आधे घंटे की शूट करनी पड़ी। देन मैंने एक घंटे की वीडियो शूट करके डाली। लेकिन दोस्तों उस वीडियो का रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है। अगर दोस्तों आप वो वीडियो देख लेते हैं तो आपके बहुत सारे टॉपिक उसमें दोस्तों मैंने सात से आठ टॉपिक आपको जो करंट से सन दो हज़ार इक्कीस बाईस में क्वेश्चन इक्कीस बाईस के हैं ना, जैसे अपने नाम परिवर्तित हुए हैं, सूचकांक है, संयुक्त सैन्य अभ्यास हुए हैं इक्कीस बाईस के, और अपना जो इसरो के आगामी मिशन है, ये सब दोस्तों मैंने उसमें एक ही वीडियो मतलब दो वीडियो लगी थी उसमें अच्छे से कवर कराया, पार्ट वन और पार्ट टू। उसे दोस्तों आपको जाके देखना है। फिर चाहे आप कोई से भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कोई से भी स्टेट लेवल की पीसीएस की, चाहे आप जो फरवरी में बीपीएससी होने वाला है उसकी तैयारी कर रहे हैं, दोस्तों अगर आप वो वीडियो देख लेते हैं तो आपको एग्जाम में काफ़ी मदद होगी। आठ से दस क्वेश्चन दोस्तों आपको वहाँ से हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे, तो आपको वो वीडियो जाकर देखनी है, इसी चैनल पर मिल जाएगी। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक डाल दूंगी, जिन दोस्तों को नहीं मिली तो लिंक पे क्लिक करेंगे तो वो वीडियो मिल जाएगी।
और दोस्तों ये जो वीडियो वो मैंने डाली है, बाकी भी जो मैं करंट अफेयर करा रही हूँ, तो जो भी बच्चे ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो एसएससी की तैयारी कर रहे हों, चाहे वो अपना दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हों, चाहे फिर यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, दोस्तों वो कक्षा सभी को हेल्प करेगी। करंट अफेयर की कक्षा ही नहीं दोस्तों, जो मैं जीएस सेकंड मैंने ख़त्म करा दिया है, उसमें दोस्तों मैं थर्टी एट लेक्चर कवर करा चुकी हूँ। तो जीएस सेकंड जो कि है अपना इंडियन पॉलिटी, भारतीय राज्य व्यवस्था, दोस्तों आप वो सब लेक्चर भी जाकर देख सकते हैं। आपको ना सिर्फ ऑल PCS में बल्कि जितने भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उसमें काफ़ी मदद होगी। तो दोस्तों आज कंटिन्यू करते हैं अपनी 41 नंबर की क्लास। दोस्तों पहला ही क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने शराब पर प्रतिबंध हटाने के लिए नागरिकों से राय मांगी है? तो दोस्तों ये मांगी है मणिपुर ने। किसने मांगी है? ये मांगी है मणिपुर ने। तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है। क्या है पहला क्वेश्चन कि किस राज्य सरकार ने, किस राज्य सरकार ने शराब पर, शराब पर प्रतिबंध हटाने के लिए नागरिकों से राय मांगी। ऐसे आ जाए मणिपुर ने मांगी, नागालैंड ने मार, मांगी, बिहार ने मांगी, ऐसे करके तीन चार आपको ऑप्शन में दिए हों। तो आप क्या लगाएंगे कि भाई मणिपुर ने राय मांगी है, मणिपुर गवर्नमेंट ने राय मांगी है। क्या राय मांगी है? राय मांगी है दोस्तों शराब पर प्रतिबंध हटाने की। शराब पर प्रतिबंध हटा दिया जाए तो कि भाई जो मणिपुर राज्य है वहाँ पर शराब पर प्रतिबंध है। तो क्वेश्चन क्या है, शराब पर प्रतिबंध हटाने, हटाने की राय <coughs> हटाने के लिए राय ना <coughs> सॉरी दोस्तों <coughs> नाग <coughs> दो मिनट रुकिएगा। ठंड में ये अलग से दिक्कत है खांसी की। <clears throat> तो दोस्तों <clears throat> क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने सरकार पर प्रति सरकार किस राज्य सरकार ने शराब शराब पर प्रतिबंध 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 हटाने के लिए नागरिकों से राय मांगी है? तो दोस्तों ये मांगी है मणिपुर ने। किसने मांगी है? ये मांगी है मणिपुर ने। ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों उन राज्य की बात करते हैं जहां पर शराबबंदी है। क्वेश्चन ये भी आ जाता है, ऐसे कौन से राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं जहां पर सर, जो वाइन होती है, शराब होती है, उस पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो दोस्तों ऐसे पांच राज्य हैं जहां पर शराब पर प्रतिबंध लगाया गया है। तो ये कौन कौन से, ये आपको याद कर लेने हैं। यहाँ से क्वेश्चन जैसे BPSC का एग्जाम है ना, और और भी आप स्टेट लेवल के PCS की एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर देखने को मिल सकता है कि कौन कौन से दोस्तों ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। पहले तो आप सभी को यही पता होना चाहिए कि भारत के कितने राज्य हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश है। दोस्तों ये क्वेश्चन मैं पिछली करंट अफेयर की क्लासेस में भी कवर करा चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आपको मैं हर क्लास में जब भी यहाँ के राज्य और स्टेट की ऐसे यूटी की बात होती है तो मैं बता देती हूँ। यहाँ से दोस्तों ना सिर्फ जो आप ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करें वहाँ पर क्वेश्चन आएगा, बल्कि स्टेट लेवल पीसीएस में भी पूछ लेते हैं, क्योंकि अभी कितने राज्य हो गए हैं दोस्तों, अभी राज्य हो गए हैं 28। कितने दोस्तों? 28। अगर यूटी की बात करें तो दोस्तों 8। यहाँ से दोस्तों पता है कंफ्यूजन हो जाता है, आप अगर यकीन नहीं है ना तो जैसे पेपर होंगे ना तब देख लेना। बहुत से स्टूडेंट को नहीं पता होगा, वे अभी भी यही लगा के आ जाएंगे 29 राज्य है और 7 केंद्र शासित प्रदेश। लेकिन आपको मैं नहीं चाहती मेरे जितने भी स्टूडेंट मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो ऐसे सिली मिस्टेक करें, क्योंकि दोस्तों आप सभी को पता है एग्जाम में हम एक एक नंबर के लिए फाइट करते हैं, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। माइंड में बैठा लो कि भाई अभी अगर वर्तमान में पूछ ले तो अट्ठाईस राज्य, अट्ठाईस अपने राज्य हैं और 8 है केंद्र शासित प्रदेश। अब दोस्तों इन 28 राज्य और यूटी में कितने ऐसे अपने स्टेट हैं, कितने अपने ऐसे राज्य हैं जिन, जिन्होंने शराब पर प्रतिबंध लगा रखा है। तो दोस्तों ऐसे हैं 5 राज्य और यूटी। कौन-कौन से हैं वो दोस्तों? पहला है गुजरात, गुजरात में शराबबंदी है। सेकंड है दोस्तों नागालैंड, <coughs> थर्ड है मिजोरम, फोर्थ है दोस्तों बिहार, और दोस्तों यूटी में है लक्षद्वीप। लक्षद्वीप पे, लक्षद्वीप जो दोस्तों अपना यूटी है यहाँ पर भी शराबबंदी है। तो ये आपको 5 याद कर लेने हैं अच्छे से, चाहे आप ट्रिक से याद करें, और एक दो तो याद हो गए। बिहार तो आपको याद ही होगा कि भाई बिहार में तो शराब पर प्रतिबंध लगा रखा है, और ये बीपीएससी में पूछा भी जा, जा सकता है। फरवरी में एग्जाम है ना बीपीएससी का, तो आप इनको याद कर लेना। बिहार में प्रतिबंध है, गुजरात में, नागालैंड, मिजोरम और अपना लक्षद्वीप, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत का पहला, क्या दोस्तों भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फार्म किस राज्य के फार्म कृषि क्षेत्र को घोषित किया गया? तो दोस्तों ये किया गया है केरल का। दोस्तों हम ऐसे ही स्पीड में आगे बढ़ेंगे क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आपका एक भी मिनट जाया हो। दोस्तों जहाँ पर एक्सप्लेन करने की ज़रूरत होती है, मेरे पढ़ाने का तरीका यही है, जैसे किसी स्टेट के बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देनी होती है तो मैं वो भी दे देती हूँ जहाँ पर मुझे आवश्यकता लगती है, लेकिन जहाँ पर फैक्चुअल चीज़ें हैं, एक बार पढ़ के आपको याद हो रही है तो वहाँ पर हम स्पीड में चलेंगे, और अगर आपको वो चीज़ें याद नहीं होती तो वीडियो तो रिकॉर्ड हो जाती है, तो आप उसको दोबारा भी वीडियो को देख सकते हो, चीज़ों को याद कर सकते हैं। और मैं तो हमेशा कहती हूँ जो चीज़ें आपको याद हो जाती है वो आपको नोट नहीं करनी, और जो चीज़ें नहीं याद होती तो दोस्तों पेन और पेपर का प्रयोग करना है, उनको लिख लें और अपना रिवीजन करें, याद हो जाएगी, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों नेक्स्ट पे मूव करते हैं, जो कि है महाराष्ट्र और किस राज्य के बीच, क्या दोस्तों महाराष्ट्र और किस राज्य के बीच सीमा विवाद दिसंबर सन 2022 हिंसक हो गए और दोनों राज्यों ने दोस्तों क्या की, बस सेवा को ही निलंबित कर दिया। तो ऐसा किस, किन दो राज्यों के बीच में हुआ? तो दोस्तों ये हुआ है महाराष्ट्र और अपने कर्नाटक के बीच में। महाराष्ट्र और दोस्तों कर्नाटक के बीच क्या हुआ, सीमा विवाद हुआ। सीमा विवाद के कारण क्या हुआ, इन दोनों राज्यों ने अपनी जो बस सेवा होती है वो निलंबित कर दी। अब ऐसे पूछेंगे कि यह सीमा विवाद किन किन राज्यों के बीच हुआ, मतलब महाराष्ट्र का किस राज्य के बीच में हुआ, तो आप क्या लगाएंगे भाई, महाराष्ट्र का कर्नाटक के साथ ये सीमा विवाद हुआ। कब हुआ दोस्तों? ये हुआ दिसंबर सन 2022 में, ये आपको ध्यान रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है बिहार के ऐसे पहले जिले का हमें नाम बताना है। बिहार के ऐसे पहले जिले का नाम बताए जिसका कलेक्ट्रेट, जो कलेक्ट्रेट होता है, कलेक्ट्रेट <clears throat> कलेक्ट्रेट ऑफिस पेपरलेस बन गया। क्या दोस्तों, बिहार का ऐसा पहला कौन सा जिला है जहां पर जो कलेक्ट्रेट ऑफिस होता है, कलेक्ट्रेट ऑफिस पेपरलेस बन गया, कि वहां पर पेपर पे काम नहीं होगा। तो दोस्तों ये बना है बिहार का सह सहरसा जिला। कौन सा दोस्तों? बिहार का सहरसा जिला। ये दोस्तों बीपीएससी का जो एग्जाम होने वाला है, BPSC PCS के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसको आपको याद कर लेना है। बिहार का कौन सा ऐसा जिला है जो पेपरलेस बन गया है बिहार, और कलेक्ट्रेट ऑफिस ध्यान रखना है। बिहार के ऐसे जिले का नाम बताइए जिसका कलेक्ट्रेट जो ऑफिस है वो पेपरलेस बन गया है। पेपरलेस का मतलब दोस्तों यही है कि वहाँ पर पेपर पे काम नहीं होगा, तो ये आपको ध्यान रखना है। ये बिहार का सहरसा सहरसा जिला बन गया है, ये आपको ध्यान में रखना है। ये बीपीएससी में पूछा जा सकता है। और अगर बिहार के दोस्तों टोटल जिले पूछ ले, जैसे उत्तर प्रदेश का एग्जाम होता है UPPCS का, मई में एग्जाम है, तो वहाँ के डायरेक्ट जिलों से पूछ लेंगे कि उत्तर प्रदेश के कितने जिले हैं। और अब जैसे बिहार का, तो दोस्तों हम ऐसे ही जो भी स्टेट लेवल के, इसलिए मैंने ऑल PCS लिखा है दोस्तों, हम सभी PCS को साथ साथ कवर करते हुए चल रहे हैं। मैं हमेशा बताती हूँ कि डिफरेंस सिर्फ जैसे करंट हो गया, वहाँ का इकोनॉमी हो गया और वहाँ की ज्योग्राफिकल कंडीशन हो गई, हिस्टोरी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड हो गया, दोस्तों यहीं पर अंतर आता है। बाकी दोस्तों जो स्टेट लेवल की PCS की तैयारी होती है ऑलमोस्ट सेम ही होती है, जो वहाँ का स्पेशल है वही हम अपने को कवर करते हुए चलना है। तो दोस्तों वो मैं साथ साथ आपको कवर कराते हुए चल रही हूँ, तो जो भी मेरे साथ ये ना सोचे बच्चे कि मैम तो स्पेशल UPPCS का करा रही है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है, हम ऑलमोस्ट सभी PCS को कवर करेंगे और आप मेरे पढ़ाने के तरीके से ये समझ ही रहे होंगे। मैंने स्टार्टिंग से ही दोस्तों सभी PCS को मैं कवर कराते हुए चल रही हूँ। तो जैसे अब ये बीपीएससी के क्वेश्चन आए तो मैंने बता दिया भाई बीपीएससी में पूछे जा जा सकते हैं। जैसे यूपी का आता है तो मैं यूपी का बता देती हूँ, उसके बारे में जितनी इन्फॉर्मेशन होती है जो आने की संभावना होती है या आई हुई है पहले एग्जाम में वो बताते हुए चलती हूँ। एमपी का कुछ आता है तो वो MPPCS के लिए हो गया। राजस्थान का कुछ आता है तो दोस्तों जो RAS का एग्जाम होता है राजस्थान में PCS का, तो वो साथ साथ कवर करते हुए चल रहे हैं। तो दोस्तों अगर बिहार के टोटल जिलों की बात करें तो ऐसे आ जाए भाई बिहार में टोटल कितने जिले हैं, तो दोस्तों ये है थर्टी एट, अड़तीस जिले हैं बिहार में। कितने हैं दोस्तों बिहार के जिले से पूछ ले तो आपको लगाना है अड़तीस जिले हैं। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है उत्तराखंड, <clears throat> जो अपना यूके है, उत्तराखंड कैबिनेट ने यूके हाई कोर्ट मतलब कि उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से किस शहर में स्थानांतरित करने को मंजूरी दी? क्या है दोस्तों क्वेश्चन? जो उत्तराखंड उत्तराखंड का हाई कोर्ट है, उत्तराखंड कैबिनेट ने उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल, पहले जो उत्तराखंड हाई कोर्ट था दोस्तों, सिंपल भाषा में समझिएगा, जो पहले उत्तराखंड का हाई कोर्ट था वो नैनीताल में था, लेकिन अभी इसको स्थानांतरित कर के कहाँ कहाँ पर स्थानांतरित करने को मंजूरी दी, कहाँ पर मतलब बदल के इसको कर दिया गया। तो दोस्तों ये कर दिया गया है हल्द्वानी शहर में। कहाँ पर दोस्तों? हल्द्वानी शहर में। ये आपको ध्यान रखना है। और ये कहाँ पर पूछा जा सकता है दोस्तों? ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको उत्तराखंड पीसीएस का जो एग्जाम होता है, यूके पीसीएस में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सन 2023 में एग्जाम है ना यूके पीसीएस का भी, तो ये वहाँ का स्पेशल हो गया। ऐसे क्वेश्चन बनेगा कि भाई जो उत्तराखंड कैबिनेट है इसने जो अपना उत्तराखंड की हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट है इसको नैनीताल, पहले हाई कोर्ट कहा था नैनीताल में, नैनीताल से किस शहर में स्थानांतरित मतलब चेंज, चेंज करने को, को मंजूरी दी। आपको तीन चार ऑप्शन में देंगे, आपको क्या लगाना है, हल्द्वानी में अपना स्थानांतरित चेंज करने की मंजूरी दी है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट पे, जो कि है मेडिकल की पढ़ाई को हिंदी में, क्या दोस्तों मेडिकल की पढ़ाई को हिंदी में शुरू करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो दोस्तों ये कौन बना है? ये बना है मध्य प्रदेश। कौन बना है दोस्तों? मध्य प्रदेश। जो मेडिकल की पढ़ाई होती है दोस्तों, इसको हिंदी में, हिंदी में <clears throat> हिंदी में शुरू करने वाला पहला राज्य बन गया है। तो आपको क्या लगाना है भाई, एमपी बन गया है हिंदी में अपना जो मेडिकल की पढ़ाई होती है, मेडिकल की पढ़ाई को हिंदी में शुरू करने वाला पहला फर्स्ट स्टेट पूछे तो आपको क्या लगाना है, आपको लगाना है दोस्तों मध्य प्रदेश बन गया है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट। क्या दोस्तों चंडीगढ़, चंडीगढ़ का जो इंटरनेशनल एयर, एयरपोर्ट है इसका भी दोस्तों नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? जो चंडीगढ़ का इंटरनेशनल एयरपोर्ट है दोस्तों इसका नाम बदल दिया गया है, बदल के क्या कर दिया गया है? तो दोस्तों ये हो गया है शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट। क्या दोस्तों शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है यूपी के सीएम, यूपी के सीएम कौन है दोस्तों? यूपी के सीएम ये तो आप सभी को पता होगा, यूपी के सीएम है योगी आदित्यनाथ। दोस्तों यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने, योगी <clears throat> आदित्यनाथ ने लता मंगेशकर चौक का नाम, चौक का उद्घाटन किस शहर में किया? तो दोस्तों ये किया है अयोध्या में। क्या आ जाए, यूपी के सीएम ने लता मंगेशकर चौक का उद्घाटन किस शहर में किया? तो दोस्तों ये किया है अयोध्या में। किस, कहाँ पर किया है दोस्तों? अयोध्या में। ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है एससी ने मतलब कि सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल, क्या दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल के कितने मीटर के सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल के कितने मीटर के दायरे में व्यावसायिक गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाया? तो दोस्तों ताजमहल के 500 500 मीटर 500 मीटर के दायरे में जो व्यावसायिक गतिविधियाँ होती है, जैसे फैक्ट्री लगा ली किसी ने, तो दोस्तों उनसे क्या हो रहा था ना, ताजमहल का जो रंग है सफ़ेद है ना ताजमहल, तो दोस्तों ताजमहल का रंग कैसा है, सफ़ेद, क्योंकि वो सफ़ेद संगमरमर से बना है। तो दोस्तों उसमें क्या हो रहा था ना, वो येलो पड़ना शुरू हो गया था। तो अभी क्या करा है सुप्रीम कोर्ट ने, जो ताजमहल है उसके कितने दायरे में, क्वेश्चन कैसे आएगा यहाँ से दोस्तों, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन बनेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल के कितने मीटर के दायरे में व्यावसायिक गतिविधियां, कि आप इतने मीटर के दायरे में व्यावसायिक गतिविधियां कुछ भी फैक्ट्री वगैरह नहीं खोल सकते, इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। आपको ऑप्शन में देंगे 100 मीटर के दायरे में, 500 मीटर के दायरे में, 400 मीटर के दायरे में या 600 मीटर के दायरे में, और दे सकते हैं 1000 मीटर भी। तो हम सोचेंगे भाई दूर ही दूर में ही करेंगे कि भाई इतने उसमें इतना जो पार्ट है उसमें आप व्यवसायिक गतिविधियां नहीं कर सकते। तो ऐसे ऑप्शन में आए ना, तो आपको क्या लगाना है कि भाई 500 मीटर, 500 मीटर के अगर जहाँ पर ताजमहल है उसके 500 मीटर के दायरे में कोई भी व्यवसायिक गतिविधि नहीं होगी। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने दोस्तों क्या लगा दिया है, प्रतिबंध लगा दिया है। अब दोस्तों बात करते हैं ताजमहल की। ये तो हो गया दोस्तों करंट अफेयर का क्वेश्चन। अब दोस्तों मैं और फैक्चुअल जानकारी आपको ताजमहल के बारे में देना चाहती हूँ। दोस्तों ताजमहल जैसे कि आप सभी को पता है यूपी में स्थित है। यूपी के कहाँ पर स्थित है? यूपी के आगरा में स्थित है। पहली जानकारी तो यही सबको पता होगा, ताजमहल आगरा कहाँ पर स्थित है, आगरा में स्थित है। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे मेरे जो स्टूडेंट है वो घूमने भी गए होंगे। बहुत ही सुंदर बना हुआ है ताजमहल, ऐसा मन करता है बस देखते ही रह जाओ, बैठो और उसको निहारते रहो। बहुत प्यारा है दोस्तों ताजमहल। जो स्टूडेंट नहीं जा पाए वो एक बार ज़रूर जाना, आपको ऐसा मन करेगा कि आप यहीं बैठे रहे, आप घर वापस ही ना जाए, बहुत प्यारा लगता है देखने में। तो दोस्तों ये ताजमहल की सेफ्टी के लिए ही किया गया, आपको ये पता चल गया। ताजमहल कहाँ पर है दोस्तों? आगरा में है। और आगरा में कहाँ दोस्तों, ऐसे भी आ जाता है। तो दोस्तों आगरा में, आगरा में यमुना नदी के दक्षिण तट पर स्थित है। कहाँ पर दोस्तों? आगरा में यमुना नदी के दक्षिण तट पर क्या स्थित है दोस्तों? ये स्थित है अपना ताजमहल। ये आपको ध्यान में रखना है। अब दोस्तों ऐसे भी पूछ लेते हैं ताजमहल किससे बना हुआ है? तो दोस्तों ताजमहल बना हुआ है हाथी दांत और सफेद संगमरमर से। किससे दोस्तों? हाथी दांत और सफेद संगमरमर से क्या बना हुआ है? ताजमहल बना हुआ है। और दोस्तों इसको किसने बनवाया? ऐसे आ जाए ताजमहल को किसने बनवाया? तो दोस्तों ताजमहल को किसने बनवाया था? शाहजहां ने बनवाया था। किसकी याद में बनवाया था? तो दोस्तों उनकी पसंदीदा पत्नी थी, कौन थी? मुमताज महल। तो दोस्तों मुमताज <clears throat> मुमताज की याद में उन्होंने क्या बनवाया था? ताजमहल का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों ये आपको ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगर इनके वास्तु शास्त्री पूछ लें कि भाई ताजमहल के वास्तु शास्त्री कौन थे, तो दोस्तों ये कौन थे? उस्ताद उस्ताद अहमद लाहौरी। कौन दोस्तों? उस्ताद अहमद लाहौरी ताजमहल के वास्तु शास्त्री थे। और दोस्तों एक जानकारी और दे दूं, ताजमहल को दोस्तों 1983 में 1983 में यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल या धरोहर के रूप में घोषित किया है। ये आपको ध्यान में रखना है। ऐसे आ जाए, यूनेस्को ने ताजमहल को कब विश्व विरासत धरोहर के रूप में घोषित किया या शामिल किया, तो आप कब लगाएंगे दोस्तों? आप लगाएंगे 1983 में, 1983 में। ये डेट दोस्तों आपको ध्यान में रखनी है। अब दोस्तों ना सिर्फ हमने जो ताजमहल है इससे करंट रिलेट करके जो भी क्वेश्चन आएगा वो कवर किया, बल्कि दोस्तों इसका हमने स्टैटिक भी कवर कर लिया कि भाई जो ताजमहल है ये कहाँ पर स्थित है, कौन सी नदी, नदी भी पूछ लेते हैं दोस्तों कि जो ताजमहल है ये कौन सी नदी के किनारे स्थित है। ऐसे आ जाए यमुना नदी के किनारे, गंगा नदी के किनारे, ऐसे तीन चार आपको ऑप्शन में दिए हों तो आप क्या लगाएंगे कि भाई जो ताजमहल है ये अपना यमुना नदी के किनारे स्थित है, ये आपको ध्यान में रखना है। अब इसको किसने बनवाया ये भी बता दिया, शाहजहां ने बनवाया। किसकी याद में बनवाया तो मुमताज की याद में बनाया बनवाया। अब दोस्तों इसके वास्तुशास्त्री भी बता दिया, आ, कौन है, <clears throat> उस्ताद अहमद लाहौरी इसके वास्तुकार हैं। अब दोस्तों इसको विश्व यूनेस्को ने विश्व विरासत स्थल भी घोषित किया है, कब किया है ये भी बता दिया 1983 में। तो दोस्तों इससे क्या हो गया अपना 360 एंगल से, मेरे पढ़ाने का तरीका दोस्तों यही है, मैं आपको 360 डिग्री से ही पढ़ाती हूँ कि कोई भी टॉपिक अगर मुझे लगता है इसके बारे में और जानकारी देनी है करंट के साथ साथ, तो दोस्तों स्टैटिक भी हम साथ साथ कवर करते हुए चल रहे हैं। तो दोस्तों मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत प्लस जापान के बीच सितंबर सन 2022। क्या है दोस्तों? भारत प्लस जापान के बीच सन 2022 में two plus two two plus two meeting किस शहर में आयोजित हुई? क्या है दोस्तों क्वेश्चन अगेन सुनिएगा, भारत भारत प्लस जापान के बीच सितंबर सन 2022 में टू प्लस टू मीटिंग किस शहर में आयोजित हुई? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप ही देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर आप नाइट तक मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे कि भारत प्लस जापान के बीच जो टू प्लस टू वार्ता हुई है सन सितंबर सन 2022 में, ये किस शहर में किस शहर में आयोजित हुई है। तो मुझे <clears throat> उम्मीद नहीं, मुझे पूरा यकीन है कि मेरे सभी स्टूडेंट इसका आंसर ज़रूर देंगे, क्योंकि जैसे ज्योति किरण जी हैं और अपना पूनम जी हैं, हैप्पी जी हैं, ये सब मुझे बोलते हैं कि मैम हमें होमवर्क के लिए भी क्वेश्चन दिया करें। तो दोस्तों ये आपका होमवर्क का क्वेश्चन है, इसका आंसर मुझे सभी मेरे स्टूडेंट नाइट तक कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है कितने लाख लोगों ने ऐसे कितने लाख लोग हैं दोस्तों, कितने लाख लोगों ने पिछले वर्ष भारत की नागरिकता छोड़ी? तो दोस्तों <clears throat> पिछले वर्ष 1.63 कितनी दोस्तों? एक लाख तिरसठ, क्या दोस्तों 1.63 लाख, कितनी? 1.63 लाख आ, लाख लोगों ने क्या भारत की नागरिकता छोड़ी है। ऐसे पूछेंगे कितने लाख लोगों ने पिछले वर्ष भारत भारत की नागरिकता छोड़ दी है। तो दोस्तों ऐसे तादाद है 1.63 लाख ऐसे लोग हैं जिन्होंने भारत की नागरिकता छोड़ दी है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है भारत प्लस किस देश के बीच मिताली, क्या दोस्तों भारत प्लस किस देश के बीच मिताली एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन जून सन 2022 में शुरू हुआ? तो दोस्तों मिताली एक्सप्रेस आ जाए ना और पूछ ले आपसे कि भारत और किस देश के बीच जो मिताली एक्सप्रेस ट्रेन है ट्रेन है इसका संचालन हुआ, तो दोस्तों ये शुरू हुआ है भारत और बांग्लादेश के बीच। बस आपको ध्यान रखना है Mitali express train, x express train is equal to अपना इंडिया प्लस बांग्लादेश, ये आपको ध्यान में रखना है। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ये है राज्य में जातीय जातीय जनगणना करवाने का फैसला लेने वाला देश का सेकंड राज्य कौन बन गया है? तो दोस्तों जातीय आधार पर अगर हम जनगणना की बात करें तो अगर दूसरा राज्य आपसे पूछे कि कौन सा ऐसा राज्य बन गया है जो जातीय जनगणना के आधार पर जातीय जनगणना करवाएगा या फैसला लिया है, तो दोस्तों ये लिया है बिहार ने। दोस्तों ये बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है कि बिहार ऐसा राज्य बन गया है दूसरा जो जातीय जनगणना करवाएगा, तो ये आपको ध्यान में रखना है। देश का मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है देश का सबसे बड़ा बिगेस्ट स्वर्ण भंडार बिहार के किस जिले में मिला, जिसकी विस्तृत खोज की अनुमति परमिशन राज्य सरकार ने दी? तो दोस्तों ये बिहार का जमुई जिला बना है जहाँ पर देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार मिला है। कहाँ पर, ऐसे भी पूछ सकते हैं देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार मतलब कि सोने का भंडार कहाँ पर, कौन से राज्य में या कौन से राज्य के जिले में बना, तो आपको राज्य भी ध्यान रखना है भाई। सबसे बड़ा देश का, वो भी देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार मिला है बिहार राज्य में, और बिहार के किस जिले में पूछ ले तो आपको जिला भी ध्यान रखना है, जमुई, जमुई आपको ध्यान में रखना है। ये दोस्तों ये बीपीएससी में देखो कितने इतने आज तीन से चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो बिहार के स्पेशल है, तो दोस्तों ये बीपीएससी में पूछे जा सकते हैं, जो भी मेरे स्टूडेंट बीपीएससी वाले जुड़े हैं। और दोस्तों आगे भी वो ऐसे ही जुड़े रहें। अभी मैं <clears throat> मैं और भी क्लासेस उनके लिए डिज़ाइन कर रही हूँ। दोस्तों मैं बीपीएससी का अलग से आपको जितना भी करंट अफेयर से क्वेश्चन आएंगे। मैं करंट अफेयर तो आपको दोस्तों ऑलमोस्ट बीपीएससी की अलग से क्लास लेके कवर करा दूंगी, तो इसकी भी आप टेंशन ना ले। हर रोज़ आधे से आधे से पौन घंटे की मैं करंट अफेयर की बिहार की भी क्लासेस स्टार्ट करने जा रही हूँ। तो मेरे साथ जितने बीपीएससी के बच्चे जुड़े हुए हैं तो वो ऐसे ही जुड़े रहे और करंट अफेयर की उन्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो उनका स्टैटिक पार्ट है वो कवर कर लें, वहाँ का स्पेशल जैसे वहाँ का हिस्टोरिकल हो गया, ये सब कवर कर लेना। और जीएस सेकंड की क्लास आप मेरी देख सकते हैं, तो इंडियन पॉलिटी उससे बाहर नहीं जाएगा। और करंट अफेयर तो मैं करा ही रही हूँ आपको। मूव करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो कि है 1971, 1971 की लड़ाई में शहीद हुए सैनिकों के प्रतीक चिन्ह को इंडिया गेट से हटाकर कहाँ स्थानांतरित किया गया? दोस्तों ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पहले तो आपको दोस्तों यही पता होना चाहिए कि जो 1971 का वॉर है, 1971 का वॉर है, ये किन किन देशों के बीच में हुआ। तो दोस्तों ये हुआ था भारत और पाकिस्तान के बीच। 1971 का वॉर दोस्तों किन किन देशों के बीच में हुआ? भारत और पाकिस्तान के बीच में हुआ। इसमें दोस्तों अगर पूछ ले कि जीत किसकी हुई थी, तो दोस्तों जीत हुई थी अपने भारत की। दोस्तों अपने भारत की इसमें जीत हुई थी और जो पाकिस्तान है दोस्तों इसको हार का सामना करना पड़ा था। अब दोस्तों इसमें क्या हुआ था, तो दोस्तों इसमें ये हुआ था पूर्वी पाकिस्तान दोस्तों आज़ाद हो गया था। जो पूर्वी पाकिस्तान है वो आज़ाद हो गया था और क्या बना दोस्तों, इसमें बना बांग्लादेश। क्या बांग्लादेश का दोस्तों, बांग्लादेश के रूप में एक नए देश का निर्माण किया गया। क्या दोस्तों इसमें क्या हुआ था, पाकिस्तान हार गया था, बहुत बड़ी हार का उसे सामना करना पड़ा और भारत अपना विजयी हुआ था। इसमें क्या हुआ, पूर्वी पाकिस्तान आज़ाद हुआ और जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश एक नए देश के रूप में उसका निर्माण किया गया। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब क्वेश्चन क्या है दोस्तों, जो 1971 की लड़ाई हुई, अब बता दिया भारत और पाकिस्तान के बीच में हुई, तो शहीद हुए। इसमें दोस्तों शहीद भी हुए थे, काफ़ी लोग शहीद हुए।